हेलो गाइस, माइक्रो कंप्यूटर्स राउल किला मैं आपका स्वागत है आज मैं एक एक्स्क्लूसिफ PC बिल्ड करने वाला हूँ जो कि आपका नियर आवार 2.5 लाक तक का बजेट में PC बिल्ड आता है इसमें मॉनिटर भी इंक्लूडेड है आईए देखते हैं क्या क्या कंपोनेंट्स हम इसमें यूज के हैं पहले जो इसमें प्रोसेसर हम यूज करे हैं यह आपका इंटेल के तरफ से इंटेल को i7 14th जेनरेशन का प्रोसेसर है जो कि 14700K मॉडल नंबर के साथ आता है इस पे जो हम मदरबोर्ड पेयर करेंगे यह टॉप अप दा लाइन एसस के तरफ से एसस रॉच्ट्रिक्स जेड 790H सिरीज का गेमिंग वाइफाई DDR5 मदरबोर्ड है काफी अच्छा यह मदरबोर्ड आता है जो इसमें हम प्रोसेसर के साथ पेयर करेंगे जो राम हम इसमें पेयर कर रहे है यह 16 इंटू 2 का केट 16GB DDR5 6000MHz RGB Kingston Fury नाम से आता है यह आपका 6000MHz पे क्लॉक है और 16GB का है 6 RGB के साथ है DDR5 और जो इसमें हम SSD पेयर करेंगे यह XPG के तरफ से XPG S70 Blade 1TB का Gen 4 SSD है काफी अच्छा read and write speed है जो इस सिस्टम में हम पेयर करने वाले है इसका जो first highlight है यह आपका graphics card है जो की gigabyte का 4080 Super 16GB gaming OC variant है यह 3 fan का RGB lights के साथ आता है और एक 4080 Super 16GB का graphics card है gigabyte के तरफ से जो इसका second highlight है यह आपका lianly का components हम इसमें यूज करेंगे जो की lianly का O11 cabinet हो गया एक lianly का AIO cooler भी है जो की कुछ इस type का model दिखता है lianly Trinity fan के साथ ही आता है काफी अच्छा AIO cooler है 3 fan का ARGB sync भी हो जाता है और इसमें जो हम fan भी use करेंगे यह भी आपका lianly का Trinity fan है SL Infinity बोल के आता है यह आपका fan का model और काफी अच्छा 3 in 1 fan का kit है इस पर हम एक SMPS यो pair करेंगे यह आपका MSI के तरफ से MAG A1000GL जो की आपका gold rated fully modular 1000 watt का SMPS है जो इसमें हम monitor यूज करेंगे यह आपका एक view sonic का 2K 240 Hz का monitor है काफी अच्छा refresh rate and high end refresh rate का monitor है वीडियो में बने रही है हम आपको last में दिखाएंगे इसका looks कैसे निकल के आता है धन्यवाद अच्छा आता है भीडियो में आता है आता है